मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर हर अपडेट पर रखें नज़र।
पंजाब चंडीगढ़ में बारिश तो पहाड़ों पर बर्फबारी का अलर्ट, वेस्टर्न डिस्टरबेंस के असर से बदलेगा मौसम। आपको बता दें, मौसम विभाग के मुताबिक नए साल से पहले एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ से मौसम का मिजाज बदलेगा। आने वाले इन वेस्टर्न डिस्टरबेंस से पंजाब से चंडीगढ़ तक बारिश होने के आसार हैं। हालांकि पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने पर मैदानी इलाकों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बढ़त देखी जाएगी। पूर्वोत्तर मानसून का असर, इन राज्यों में आज भी बारिश की संभावना। जाने देश का मौसम। यूपी में बर्फीली हवाओं का कहर चल रहा है। कड़ाके की ठंड ने लोगों को बेहाल करना जारी कर दिया है। उत्तर भारत में घने कोहरे की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के पहाड़ों पर बर्फबारी के साथ बारिश के जारी रहने की संभावना है। हिमालयी इलाकों में पारा गिरकर शून्य से नीचे यानी माइनस में चला गया है, पानी तक जम चुका है, जिसके कारण लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हिमाचल प्रदेश के कई भागों में दो दिन बारिश बर्फबारी की संभावना। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में दिसंबर 29 और 30 दिसंबर को शिमला, मंडी, कुल्लू, चंबा, कांगड़ा, लाहौल स्पीति और किन्नौर के ऊंचाई वाले भागों में बर्फबारी की संभावना है। ऐसे में नववर्ष पर हिमाचल आने का प्लान बना रहे हैं सैलानियों को बर्फ के दीदार हो सकते हैं। प्रदेश के मध्य पर्वतीय व मैदानी भागों में बारिश होने की संभावना है। विभाग में निचले व मैदानी कुछ क्षेत्रों में शीतलहर चलने और सुबह शाम धुंध छाए रहने का येलो अलर्ट जारी किया है। 31 दिसंबर से सभी क्षेत्रों में मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। वहीं मैदानी जिलों में धुंध पड़ने का सिलसिला जारी है, जिससे यातायात प्रभावित हो रहा है। प्रदेश के अधिकतर भागों में शीतलहर बढ़ गई है। राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में हल्के बादल छाए रहने के साथ धूप खिली है। शीतलहर की चपेट में उत्तरी भारत, हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली में सक्रिय होगा पश्चिमी विक्षोभ, बारिश की संभावना। उत्तर भारत के राज्यों में कड़ाके की ठंड विकराल रूप धारण किए हुए है। कुछ स्थानों पर रात्रि तापमान लुढ़क कर हिमांक बिंदु के पास पहुंच गया है, जिसकी वजह से पाला जमने की स्थिति बनी हुई है। अगले तीन दिनों तक इन राज्यों में होने जा रही है भारी बारिश, आईएमडी का अलर्ट। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो से तीन दिन में उत्तर पश्चिम भारत के कुछ और हिस्सों में और इससे सटे मध्य भारत के इलाकों से दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी के लिए स्थितियां अनुकूल होती जा रही हैं। हालांकि कई राज्यों में अब भी बारिश की गतिविधियां जारी हैं, तो उत्तर भारत में मौसम शुष्क है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।